हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Study Zone में। तो दोस्तों ये मेरा प्रैक्टिस सेट सेवन है कंप्यूटर का और ये चैप्टर होगा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो इससे पहले मैंने सिक्स वीडियो बनाया है जो ऑलरेडी प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर उस सारे वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। और जो लोग नए हैं वो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो चलिए सेवन प्रैक्टिस सेट देखते हैं और ये बहुत ही यूज़फुल होगा आपके लिए। सो जो डेली वीडियो आपको कंप्यूटर का मिल रहा है उसको देखा कीजिए, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है आपका, निम्न में से कौन सा लिनक लिनक्स का मुख्य घटक है जो हार्डवेयर के साथ इंटरेक्ट कर सकता है, ठीक है। लिनक्स हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो बताइए इसमें कौन लिनक्स का मुख्य घटक है जो हार्डवेयर के साथ इंटरेक्ट कर सकता है? A kernel, B editor, C shell, D G U I यानी कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो इसमें कौन सा सही होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कर्नेल, ठीक है। Kernel is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और दोस्तों इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। पीडीएफ के लिए परेशान ना होइएगा, वीडियो के एंड में बताऊंगा पीडीएफ कैसे मिलेगा। और देखिए हर क्वेश्चन के नीचे मैं आंसर सेट कर देता हूं ताकि आपको पीडीएफ में आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो, ठीक है। हर क्वेश्चन के नीचे आपको आंसर मिल जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, यदि आपका कंप्यूटर खुद को रिबूट करता रहता है तो संभावना है कि, ठीक है, मान लीजिए आपका कंप्यूटर है वो खुद को रिबूट करता रहता है ऑटोमेटिक, तो किस चीज़ की संभावना है? ए इसमें वायरस है, बी इसमें पर्याप्त मेमोरी नहीं है, सी इसमें प्रिंटर नहीं है, या डी इसमें बिजली की तेज तरंग आई है, या ई इनमें इसमें सी डी रोम की आवश्यकता है। तो इसमें कौन सा सही होगा बताइए। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, इसमें वायरस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, सिस्टम को बूट करने का क्या अभिप्राय है, ठीक है। तो बताइए इसमें सिस्टम को बूट करने का क्या अभिप्राय है? ए ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना, बी कंप्यूटर को डिसमिस करना, सी बूटिंग नामक एप्लीकेशन प्रोग्राम चलाना, या डी कंप्यूटर को भौतिक रूप से किक करना, ठीक है। तो बताइए इसमें क्या होगा।
तो देखिए इसका आंसर है आपका ऑप्शन ए, ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना। Option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, यदि कंप्यूटर में निम्न में क्या नहीं है तो कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता, ठीक है। जो हमारा कंप्यूटर है उसमें इन चारों में से कौन सा है जो अगर नहीं होगा तो हम कंप्यूटर को बूट नहीं कर सकते हैं, बताइए। A operating system, B loader, C compiler, D assembler. तो इसका होना अनिवार्य है, ठीक है, ये नहीं रहेगा तो हम बूट नहीं कर सकते। वो कौन सा है, इसमें कौन सा होगा आपका सही? और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और जो लोग D S S B J E का फॉर्म फिलअप किए हैं वो लोग भी तैयार रहिए। तीस तारीख को जब हमारा पेपर हो जाएगा UPSSSC JE का, तो उसके बाद जो एक मंथ मिलेगा उसमें अच्छे से हम लोग D S S B J E का भी तैयारी करेंगे, ठीक है। और उस समय आपका सिर्फ टेक्निकल चलेगा सिविल का, non technical D S S B J E का नहीं होगा, ठीक है। तो फिलहाल इसमें बताइए कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका option A, operating system. Operating system is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन है O S I refresh model कितने परतें होती हैं, ठीक है। O S I refresh model में कितने परतें होती हैं बताइए। A four, B five, C six, D seven. And देखिए ओ एस आई का फुल फॉर्म होता है आपका, ओ से होता है ओ एस आई, तो ओ से होता है आपका ओपन, ठीक है, एस से होता है सिस्टम, और आई से होता है आपका इंटरकनेक्शन, ठीक है, इंटरकनेक्शन। ओ एस आई का यही फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो इसमें फिलहाल क्या सही होगा, क्या आंसर होगा आपका ऑप्शन डी सेवन, ठीक है, seven is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किसे बैच ऑपरेटिंग सिस्टम को समर्पित नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो बताइए निम्न में से किसे बैच ऑपरेटिंग सिस्टम को समर्पित नहीं किया जा सकता। ए उपयोगकर्ता और जॉब के बीच पारस्परिक क्रिया का अभाव, बी प्राथमिकता परिभाषित करने में असमर्थ, सी सीपीयू निष्क्रिय समय, या डी कम टर्न आउट समय, ठीक है। तो बताइए इसमें कौन सा आपका सही होगा।
तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, कम turn out sorry term round समय, ठीक है, कम टर्न अराउंड समय। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। चार ऑप्शन दिया गया है, चार में से आपको बताना है एक सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, उसके अलावा तीन आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो बताइए कौन सा इसमें आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, यूनिक्स, डीओएस, विंडोज और कैस्पर स्काई। अगर आप लोग कंप्यूटर चलाते होंगे तो आपको पता होगा। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, कैस्पर स्काई हमारा जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। और उसके अलावा जो यूनिक्स, डीओएस और विंडोज ये हमारे सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और देखिए कैस्पर स्काई क्या है, ये एक एंटीवायरस है, ठीक है, ठीक है, ये क्या है, एंटीवायरस है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, विषम शब्द को चुनिए, ठीक है। चार में से एक शब्द आपका विषम है, सम विषम तो समझते होंगे, तो एक शब्द के, जो इन चारों शब्द में एक शब्द और, और तीन से भिन्न है, ठीक है। तो बताइए इन चारों में से एक जो भिन्न है वो कौन सा है, Access, Unix, M S DOS या विंडो 98। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है, एक्सेस, ये आपका विषम शब्द होगा। उसके अलावा जो आपके यूनिक्स है, एम एस डॉस है और विंडो 98 है, ये क्या है आपके, ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है, तीनों आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये तीनों ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। जबकि एक्सेस आपका जो है ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये है डेवलप्ड डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ये क्या है, डेवलप्ड डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। क्लियर, आई थिंक इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एम एस डॉस के लिए प्रथम कंप्यूटर वायरस का औद्योगिक मानक नाम क्या है, ठीक है। जो एम एस डॉस के लिए प्रथम कंप्यूटर वायरस का औद्योगिक यानी कि इंडस्ट्रियल मानक नाम क्या है, ए हृदय, बी मस्तिष्क, सी नस, डी नाड़ी। तो बताइए इसमें क्या होगा सही।
एंड एक और बात बताना चाहता हूँ, कंप्यूटर का क्लास पूरा जैसे ही होगा उसके बाद करंट का आपको ऐसा ही वीडियो मिलेगा डेली, तो कंप्यूटर और करंट आपका लगभग क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही सिटी डिक्लेयर हो जाएगा एग्जाम डेट का, अगर सिटी शो करने लगेगा किस शहर में एग्ज़ाम है, तो उसके बाद से आपको मैराथन भी स्टार्ट कर देंगे, टेक्निकल का भी, जो सिविल के हैं उसके लिए टेक्निकल का, और नॉन टेक्निकल में मैराथन चलेगा आपका करंट का और कंप्यूटर का, ठीक है। फिलहाल इसमें बताइए क्या होगा। और आपका दो मैराथन होगा न्यूमेरिक, सॉरी किसका, रीजनिंग का भी होगा, ठीक है। तो इसमें कौन सा सही होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका बी, मस्तिष्क, ठीक है, मस्तिष्क इज द राइट आंसर, ठीक है। और इसका विकास हुआ था, ये अस्तित्व में कब आया था? तो ये आया था अस्तित्व में आपका नाइनटीन, नाइनटीन एटी सिक्स में, ठीक है, 1986 में ये अस्तित्व में आया था एम एस डॉस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य एम एस डॉस को प्रयोग करके नहीं करता। मतलब जो ये चार कार्य हैं, इन चार कार्य में से कौन सा कार्य है जो हम एम एस डॉस में नहीं करते हैं, ठीक है। तो बताइए किस कार्य को हम इसमें नहीं करते हैं। ए चार्ट निर्माण, बी जालीयुक्त तालिका निर्माण, ठीक है, बी सी पूर्ण पूर्णावलोकन, या डी मैट्रिक्स व्युत्क्रम की गणना। तो क्या होगा इसमें? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है, option D is the right answer, आपका डी सही होगा, मैट्रिक्स व्युत्क्रम की गणना करना, ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, पहला माइक्रोसॉफ्ट प्रचालन तंत्र यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था, ठीक है। जो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम था वो कौन सा था, उसका क्या नाम था? A M S DOS, B Windows seven, C M S DOS या डी विंडो एट, ठीक है। तो अब बताइए इसमें पहला ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था?
तो देखिए इसका आंसर होगा आपका option C M S DOS, option C is the right answer. देखिए डी ओ एक्स वाला नहीं होगा, डी ओ एस वाला होगा, एम एस डॉस, ठीक है। इसमें आपका option C is the right answer. और आपको पता होगा, नहीं पता तो हम बता दे रहे हैं, जो एम एस डॉस है, चलिए किसी अगले क्वेश्चन में बताएंगे इसके बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, और ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस श्रेणी के वायरस सामान्यतः निष्पादन को, कोडों जैसे डॉट कॉम एवं डॉट ई एक्स ई फाइलों को संक्रमित करते हैं, ठीक है। तो देखिए जो इसमें लिखा हुआ निष्पादन कोड, इसका इंग्लिश में कहते हैं एक्सेक्यूशन कोड, ठीक है। जो ये निष्पादन कोड लिखा हुआ है इसको इंग्लिश में कहते हैं एक्स एक्सेक्यूशन, एक्सेक्यूशन कोड, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किस श्रेणी के वायरस सामान्यतः निष्पादन कोड यानी कि एक्सेक्यूशन कोड, जैसे ये आपके एक्सेक्यूशन कोड है डॉट कॉम और डॉट ई एक्स ई, अक्सर आप लोग इसको देखे होंगे मोबाइल में भी और कंप्यूटर में भी। तो जैसे डॉट कॉम एवं डॉट ई एक्स ई फाइलों को संक्रमित करते हैं, तो इन फाइलों को कौन सा वायरस संक्रमित करता है? चार आपके वायरस दिए गए हैं, A file infector virus, B boot sector virus, C master boot record virus या डी मैक्रो वायरस। तो बताइए इसमें कौन सा वायरस है जो इन फाइलों को संक्रमित करता है? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है, option A is the right answer, file infector virus. याद रहेगा फाइल इन्फेक्टर वायरस है इसका सही आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और चलते हैं। अगला क्वेश्चन, और दोस्तों देखिए इसका बता दूं पीडीएफ कैसे मिलेगा। तो ये हमारा नंबर है seven nine zero five eight five eight eight zero seven, ठीक है, seven nine zero five eight five eight eight zero seven. इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर दीजिए और आप जानकारी ले सकते हैं पीडीएफ के बारे में, ठीक है। एंड आपको फोर्टी नाइन रुपये पे करना होगा, ठीक है। तो आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा जिसमें आपका सात सौ प्लस कंप्यूटर का क्वेश्चन है, ठीक है, सात सौ प्लस कंप्यूटर का क्वेश्चन है, सात सौ प्लस आपके करंट के क्वेश्चन हैं और ढाई हज़ार वन लाइनर, ढाई सौ प्लस क्वेश्चन आपके वन लाइनर के हैं, ठीक है, जीके का। ये सारा आपको सिर्फ उनचास रुपये में मिल जाएगा, ठीक है। तो I think का क्लियर हो गया होगा, नहीं क्लियर होगा तो इस नंबर पे आप एक्स्ट्रा जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को देखिए, तो बताइए इसमें क्या सही होगा। डॉस कमांड में जो ये सिग्नल है चिन्ह किस लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है। ए दो परिणामों की तुलना के लिए, बी रिडायरेक्ट इनपुट के लिए, सी रिडायरेक्ट आउटपुट के लिए, या डी फिल्टर डेटा के लिए, या ई इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो बताइए जो ये कमांड है उसका प्रयोग हम किस लिए करते हैं। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है, option C is the right answer, redirect output के लिए, ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, पेज टेबल लेंथ रजिस्टर यानी कि पी टी एल आर, ठीक है, P T L R page table length register का आकार यानी कि शेप किसे इंगित करता है। A page table, B paging file, C main memory, या डी वर्चुअल मेमोरी। तो बताइए इसमें कौन सा होगा। तो बताइए इसमें कौन सा सही होगा आपका। Page table length register P T L R का आकार किसे इंगित करता है। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका option A page table, option A is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कमर्शियल सॉफ्टवेयर उत्पाद क्रमशः ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण है, ठीक है। क्वेश्चन में देखिए, बस क्वेश्चन को लेंदी किया गया है, पूछा तो कुछ है नहीं, पूछा बस ये है कि जो आपका क्रमशः ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण, ठीक है, चारों जैसे हैं जो, यानी कि लेफ्ट में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम और राइट में आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन है, ऑप्शन में ये दिया है, आपको बताना है, ठीक है। तो बताइए लेफ्ट में जो है वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन है और राइट में आपका, जैसे ये आपका लेफ्ट हुआ, ये आपका राइट हुआ, राइट में आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन है, क्रम से बताना है। तो इसमें कौन सा सही होगा।
ए माइक्रोसॉफ्ट विंडोज एक्सपी और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है। बी आपका है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सपी और माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सपी। सी है आपका M S DOS and Microsoft Windows XP. D है आपका Unix and Linux and last है आपका ई यूनिक्स एंड जावा। तो बताइए इसमें कौन सा सही होगा, इसमें कौन सा पहले आप अगर आपको पता होगा या फिर मेरे पिछले वीडियो को देखे होंगे तो आपको पता तो हो, थोड़ा सा क्लियर तो हो ही गया होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन है और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन है। तो फिलहाल बताइए इसमें कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है, option A is the right answer. जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो आपका माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सपी है, ठीक है, ये आपका क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर। और बात करेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का तो आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, ये आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपको पता है जिसमें हम टाइप करते हैं तो वही हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, वो हमारा क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। लेकिन जब हम बात करेंगे क्या, जब ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करेंगे तो हमारा ये माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सपी हो जाएगा, ठीक है। एक्सपी के अलावा और कौन सा था जो इसके पहले हमने जिक्र किया था क्वेश्चन में, जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम था, एक तो एक्सपी हो गया और आपका होता है विंडो 98 होता है, विंडो 98 ये आपका भी क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। फिर आपका कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डॉस भी आपका, एम एस डॉस ये भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। और आपका यूनिक्स, यूनिक्स, ठीक है, ये भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो कहने का मतलब ये तो आपका इधर ठीक था, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी देखेंगे ऑप्शन में, तो इधर आपका एम एस डॉस दिया हुआ है, यूनिक्स दिया हुआ है, यूनिक्स दिया हुआ है, ठीक है, ये भी दिया हुआ है, ये तो सही था, ऑपरेटिंग सिस्टम आपका लेफ्ट साइड का सब सही था, ठीक है। लेकिन जो राइट में जो दिया हुआ था, और देखिए यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सपी दे दिया है, लेकिन राइट में क्या बताना था आपको, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में बताना था। तो ये दोनों बोथ क्या होंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए। फिर देखिए यहाँ पे क्या हुआ, माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सपी, ये भी दोनों क्या हो गए, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए। यूनिक्स और लाइनक्स ये भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए, ठीक है। तो इसमें एप्लीकेशन सिर्फ यही था, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पता है जिसमें टाइपिंग वाइपिंग किया जाता है, जनरली इसको हम यूज करते हैं, ठीक है। तो I think clear हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, mobile operating system software Android OS 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था? अच्छा, mobile operating system software Android OS 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था? ओ एंड्रॉयड ओएस 2007 किस कंपनी ने विकसित किया था? ठीक है, पहला आपका है Microsoft corporation, B Google corporation, C Intel या डी एप्पल। तो बताइए इसमें कौन सा सही होगा? इसमें कौन सा सही होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन बी गूगल कॉरपोरेशन। ठीक है, Google corporation is the right answer. इसने विकसित किया था एंड्रॉयड ओएस 2007। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। विंडोज 7 एक उदाहरण है। ठीक है, जो हमारा विंडोज 7 है वो किसका उदाहरण है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का, एक ब्राउज़र है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक शेयरवेयर है। ठीक है, तो बताइए इसमें क्या होगा? जो विंडोज 7 है वो किसका उदाहरण है? इसके पहले भी क्लियर किए थे विंडो 7 के बारे में, विंडो 98 के बारे में, ये सब क्या होते हैं। फिलहाल बताइए इसमें कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। ठीक है, Windows 7, window 8, M S DOS, Linux, Unix, ये आपके विंडोज 7, ये सब क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। अब ब्राउज़र जिसमें होता है नेट सर्चिंग करते हैं, जो हमारा मोजिला हुआ, फायरफॉक्स हुआ, ये आपके क्या है? ब्राउज़र है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसमें हम ऐप, जिसमें कोई फंक्शन हमारा कार्य स्पेशली उसी कार्य के लिए डिजाइन किया जाता है, जो एम एस वर्ड हुआ, फोटोशॉप हुआ, ये आपका क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ठीक है, तो फिलहाल विंडोज 7 आपका क्या है? तो ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। विंडो 10 में निम्नलिखित में से कौन सी कंट्रोल पैनल आइटम उपयोगकर्ताओं को कंप्यूटर पर पहले से इंस्टॉल किए गए प्रोग्राम को अनइंस्टॉल कर देती है? ठीक है, तो देखिए जब हम विंडो 10 यूज करते हैं अपने सिस्टम में तो ये क्या होता है कि चार आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ये कंट्रोल पैनल है। ठीक है, उपयोगकर्ता का खाता, प्रोग्राम, हार्डवेयर और ध्वनि, सिस्टम और सुरक्षा। ये कंट्रोल पैनल आइटम है जो क्या करते हैं, उपयोगकर्ता को कंप्यूटर पर, ये कंट्रोल पैनल उपयोगकर्ता को कंप्यूटर पर पहले से इंस्टॉल किए गए प्रोग्राम, जो प्रोग्राम पहले से इंस्टॉल किया गया है उसको अनइंस्टॉल कर देती है।
ठीक है, तो बताइए कौन सा कंट्रोल पैनल आइटम है जो पहले से इंस्टॉल किए गए प्रोग्राम को अनइंस्टॉल कर देती है? ए उपयोगकर्ता का खाता, बी हार्डवेयर और ध्वनि, सी प्रोग्राम, डी सिस्टम और सुरक्षा। तो कौन सा इसमें सही होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है, option C is the right answer, program. ठीक है, प्रोग्राम कंट्रोल पैनल है जो ये कार्य करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? विंडो एम ई में एम ई से क्या शब्द बनता है? मतलब एम ई का फुल फॉर्म पूछ रहा है, ऐसे समझ लीजिए। विंडो एम ई में एम ई से क्या तात्पर्य है? A millennium, B micro expert, C macro expert, D multi expert या ई माई एक्सपर्ट। तो इसमें क्या सही होगा? और अभी बारिश हो रही है तो आवाज़ आ रही होगी तो उसको थोड़ा इग्नोर कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए मिलेनियम, ठीक है, option A is the right answer, millennium. और देखिए जो आपका मिलेनियम है ये आपका जी यू आई है, मतलब ग्राफिकल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, और सॉरी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, माइक्रोसॉफ्ट किंग किसे कहा जाता है? ठीक है, बताइए माइक्रोसॉफ्ट किंग किसे कहते हैं, किसे कहा गया है? बिल गेट्स को, पॉल गेटी को, सी डॉक्टर केनेथ ऑल्सन को, या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। माइक्रोसॉफ्ट किंग कौन है? तो ये आपको पता होगा कौन होगा, ए बिल गेट्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, दिसंबर 2018 तक माइक्रोसॉफ्ट विंडो का सबसे हाल का संस्करण कौन है और इसे कब जारी किया गया था? ठीक है, ठीक है, 2018 में माइक्रोसॉफ्ट का कोई नया विंडो लॉन्च किया गया था, तो कौन सा विंडो लॉन्च किया गया था और किस समय जारी किया गया था? A window eight two thousand sixteen, window B sorry B window seven two thousand fifteen या सी विंडो टेन टू थाउजेंड फिफ्टीन या डी विंडो टेन टू थाउजेंड सेवनटीन।
तो कौन सा होगा? देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, विंडो 10 2015, ठीक है, option C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विंडोज के बीच शीघ्रता से अदला बदली के तक अदला बदली करने का तरीका निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, विंडो के बीच शीघ्रता से अदला बदली करने का तरीका कौन सा है? A alt plus tab, B control plus tab, C shift plus tab या डी शिफ्ट प्लस ऑल्ट। ठीक है, इसकी इसकी को आप अपने पास जो लैपटॉप या कंप्यूटर रखें उसमें भी थोड़ा करके देखिएगा प्रैक्टिकल। तो तो देखिए इसका आंसर होगा आपका option A alt plus tab, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, विंडोज में शॉर्टकट जो की होता है शिफ्ट प्लस डिलीट, ठीक है, ये शिफ्ट प्लस डिलीट जो की है शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इस की का प्रयोग किस लिए किया जाता है? ए चयनित आइटम को रिसाइकल बिन में डाले बिना अस्थायी रूप से डिलीट करने के लिए, बी चयनित आइटम को कॉपी करने के लिए, सी चयनित आइटम को रीनेम करने के लिए, या डी चयनित आइटम को आइटम का शॉर्टकट बनाने के लिए। तो बताइए अब इसमें क्या होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। तो कुछ तो क्वेश्चन से ऑप्शन से भी क्लियर हो जाएगा। तो देखिए इसमें जो आपका ऑप्शन लिखा गया है जो बी है चयनित आइटम को कॉपी करने के लिए, तो कॉपी का आपको पता है सी कंट्रोल प्लस सी करते हैं या शिफ्ट प्लस सी यूज कीजिएगा सी वर्ड, तो कॉपी तो होगा नहीं, ऐसे भी क्लियर हो जाएगा। शॉर्टकट की रीनेम करने के लिए भी डिलीट ऑप्शन हम प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है, और शॉर्टकट की बनाने के लिए भी डिलीट का ऑप्शन नहीं करेंगे। जो डिलीट लिख दिया है तो डिलीट से क्या हो सकता है, डिलीट ही होगा। चयनित आइटम को रिसाइकल बिन में डाले बिना अस्थायी रूप से डिलीट करने के लिए, ठीक है, option A is the right answer. ऐसे भी हो जाएगा, ऑप्शन से ही बन जाएगा ये। जब डिलीट बोला है तो डिलीट ही करना है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, मेन्यू में किसकी सूची होती है, इन चारों में से किसकी सूची होती है, सूची होती है मेनू में? A data, B object, C report, D command. तो कौन सा होगा इसमें?
तो इसका आंसर होगा आपका डी, कमांड, ठीक है, कमांड आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। रीडो के लिए मानक विंडो कीबोर्ड का शॉर्टकट कुंजी संयोजन क्या है, ठीक है। रीडो के लिए मानक विंडो कीबोर्ड का शॉर्टकट की पूछ रहा है, ठीक है, कौन सा शॉर्टकट की है रीडो का, ठीक है। A control plus minus, B control plus shift plus A, C control plus shift plus Z या D control plus Z. Redo का शॉर्टकट की क्या होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका option C, control plus shift plus Z, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। निम्न में से कौन सा कथन सत्य न, कौन सा कथन सत्य सही है, ठीक है, सही है या फिर सत्य है। तो बताइए, दो कथन दिए गए हैं, तो इसमें आपको बताना है कि पहला सत्य है कि या दूसरा सत्य है कि दोनों सत्य है कि या फिर कोई भी सत्य नहीं है। तो पहला कथन क्या है आपका, लाइनक्स प्रणाली में file dot T X T और file dot T x T को अलग अलग फाइल नाम माना जाएगा, पहला कथन। दूसरा क्या है, विंडो प्रणाली में file dot T x T और file dot T x T को एक फाइल नाम माना जाएगा। तो क्या होगा इसमें आपका, दोनों सही है कि दोनों गलत है या फिर कोई एक सही है या कोई भी नहीं सही है। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही होगा, एक और दो दोनों, दोनों आपके सही हैं, ठीक है, दोनों आपके सही हैं। लाइनक्स प्रणाली में file dot T x T और file dot T x T को अलग अलग फाइल नाम से जाना जाता है, ठीक है, और विंडो प्रणाली में file dot T x T और file dot T x T को एक फाइल के नाम से जाना, ठीक है। तो विंडो प्रणाली होगा तो इन दोनों को एक नाम से जाना जाता है, ठीक है, विंडो प्रणाली में, और लाइनक्स प्रणाली में अलग अलग, ठीक है, ये अलग और ये अलग, दोनों को अलग अलग माना जाता है, ठीक है, अलग अलग नाम से लाइनक्स प्रणाली में, ठीक है, क्लियर। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर किस रूप से, किस रूप में जाना जाता है? ठीक है, जो हमारा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसको आमतौर पे किस रूप से जाना जाता है? A general application, B single user operating system, C single user application program, या D multi user operating system. तो बताइए इसमें क्या होगा? आमतौर पर यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को किस रूप में हम जानते हैं? कौन सा इसमें आपका सही होगा? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है, multi user operating system, option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है? ठीक है, अब इसमें आपको बताना है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम कौन है। A DOS, D O S, B Linux, C Windows, D Unix. तो इसमें ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम आपको बताना है, तो क्या होगा, कौन सा होगा इसमें? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, लिनक्स। ठीक है, option B is the right answer. Linux को ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम माना जाता है या फिर है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? लिनक्स एक है, ठीक है, लिनक्स क्या है? इसके पहले भी कई बार जिक्र किए हैं। तो ये क्या है आपका? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है कि वर्ड प्रोसेसर है कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है कि या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर है? क्या होगा? लिनक्स, यही आपका लिनक्स है जो दिया गया है। तो कौन सा आपका सही होगा इसमें? तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ठीक है, इसके पहले भी कई बार बता दिए हैं आपको लिनक्स के बारे में, यह हमारा क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सॉफ्टवेयर आवश्यकता विनिर्देश यानी कि एस आर एस, ठीक है, के विषय में सत्य नहीं है, ठीक है। तो कौन सा कथन इसमें से सत्य नहीं है, किसके विषय में? सॉफ्टवेयर आवश्यकता विनिर्देश यानी कि एस आर एस के संबंध में इन चारों में से कौन सत्य नहीं है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो कौन सा इसमें आपको सही लग रहा? ए एस आर एस को ब्लैक बॉक्स विनिर्देश के रूप में भी जाना जाता है। बी, क्या किया जाना चाहिए एस आर एस दस्तावेज इस तथ्य पर ध्यान केंद्रित करता है। सी, एस आर एस दस्तावेज डेवलपर और ग्राहक के बीच एक मनुष्य के रूप में कार्य करता है। या डी, एस आर एस दस्तावेज सिस्टम मैनुअल के रूप में कार्य करता है। तो कौन सा इसमें सत्य नहीं है? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी होगा आपका सत्य, सॉरी ऑप्शन सी आपका सही होगा, ठीक है, ये सत्य नहीं है, ये आपके जो S R S, S R S है उसके रिस्पेक्ट में ये आपका सत्य नहीं है, और वही पूछा है कि कौन सत्य नहीं है, तो आपका सी सही होगा। एस आर एस दस्तावेज डेवलपर और ग्राहक के बीच एक मनुष्य के रूप में कार्य करता है, ये बात पूरी तरह से गलत है, ठीक है। उसके अलावा आपके जो तीनों पॉइंट है एस आर एस के संबंध में सही है। तीनों पॉइंट कौन कौन से सही हैं? तो पहला, एस आर एस को ब्लैक बॉक्स विनिर्देश के रूप में भी जाना जाता है, ये आपका ट्रू है, ठीक है। दूसरा, क्या किया जाना चाहिए एस आर एस दस्तावेज इस तथ्य को ध्यान केंद्रित करता है, ये भी आपका वाक्य सही है। और फोर्थ आपका डी भी आपका सही है, एस आर एस दस्तावेज सिस्टम मैनुअल के रूप में कार्य करता है, ये भी आपका सही है, ठीक है। और सिर्फ आपका कौन गलत है? तो ऑप्शन सी, और इसमें गलत ही पूछा था यानी कि सत्य नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत हैं, ठीक है। अब इसमें गलत कथन बताना है, पहला और दूसरा दो, दोनों कथन दिया गया है, आपको गलत बताना है कौन गलत है, ठीक है। तो पहला कथन क्या है? अल्टा विस्टा, ठीक है, इसको इंग्लिश में हम लिखते हैं अल्टा विस्टा, ठीक है। अल्टा विस्टा और लाइकोस शुरुआती दिनों के खोज इंजन के उदाहरण है, ठीक है।
मतलब कि जब कंप्यूटर का खोज हो रहा था उन दिनों में, शुरुआती दिनों में, अल्टा विस्टा और लाइकोज शुरुआती दिनों के खोज इंजन के उदाहरण, मतलब ये इंजन के उदाहरण हैं अल्टा विस्टा और लाइकोज। क्या ये शुरुआती दिनों में इंजन के कंप्यूटर का जो इंजन था, खोज इंजन, उसके उदाहरण हैं? पहला कथन, ठीक है। दूसरा कथन क्या है? वेब कॉलर को वेब स्पाइडर के रूप में भी जाना जाता है, दूसरा कथन है। तो आप बताइए इसमें दोनों कथन सही है या फिर दोनों कथन गलत है या फिर कोई एक सही है या फिर कोई सही नहीं है, ठीक है। बताइए कौन सही होगा। तो देखिए इसमें आपका सही होगा ऑप्शन ए, ठीक है, न तो एक न ही दो, इसमें दोनों गलत हैं, ठीक है, दोनों आपके गलत हैं, ठीक है। देखिए इसमें आपका सही है न तो एक न तो दो, इसमें यानी कि इसमें सही होगा आपका ए के अनुसार न तो एक और न ही दो। मतलब पूछा क्या था, कौन सा कथन गलत है, तो ना तो एक और ना ही दो, ना एक गलत है ना दो ही गलत है, तो गलत नहीं दोनों है, तो यानी कि दोनों सही है, ठीक है, दोनों कथन आपके सही हैं। अल्टा विस्टा और लाइको शुरुआती दिनों के खोज इंजन के उदाहरण, खोज इंजन का मतलब सर्च इंजन, ठीक है। और दूसरा वेब कॉलर को वेब स्पाइडर के रूप में भी जाना जाता है, ये भी आपका सही है, ठीक है, तो कोई इसमें गलत नहीं है। चलिए आगे देखिए, खोज इंजन यानी कि सर्च इंजन, और फिलहाल जो आपका वर्तमान समय में कौन सा सर्च इंजन सबसे ज़्यादा यूज हो रहा है, और सबसे ज़्यादा यूज क्या हो रहा, अधिकांश तो वही यूज ही हो रहा है। कौन सा search engine? Google, Google search engine सबसे ज़्यादा अभी प्रयोग हो रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, मॉडलिंग टूल बार पर दी गई थ्री डी कमांड में क्या शामिल होता है, ठीक है। मॉडलिंग टूल बार पर दी गई थ्री डी कमांड में क्या शामिल होता है? ए विकल्पों में से सभी, बी गोला, सी एक्सट्रूड, डी बॉक्स। क्या होगा सही?
तो देखिए इसका आंसर होगा आपका ए, ठीक है, विकल्पों में से सही सभी, यानी कि गोला, बॉक्स और एक्सट्रूड तीनों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, सी ए डी निम्नलिखित के लिए लिखा जाता है, ठीक है। सी ए डी का फुल फॉर्म पूछ रहा है ओवरऑल, ठीक है। तो क्या होगा इसका full form, computer aided design या कंप्यूटर एप्लीकेशन इन डिजाइन या सी कंप्यूटर एल्गोरिदम डिजाइन या डी इनमें से कोई नहीं। I think आपको पता होगा इसका आंसर। देखिए इसका आंसर होगा आपका option A computer aided design, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक डेस्कटॉप कंप्यूटर का सही वर्णन नहीं करता है, ठीक है। जो हमारा डेस्कटॉप कंप्यूटर है, ठीक है, उसका सही वर्णन नहीं करता है, मतलब उसके बारे में गलत बताया है, गलत लिखा हुआ है। और तीन जो कथन हैं आपके सही हैं और एक कथन इसमें डेस्कटॉप के रिस्पेक्ट में गलत है। तो गलत कथन जो है उसको बताइए इसमें कौन सा गलत है। ए, यह एक पर्सनल कंप्यूटर है। बी, यह एक ही स्थान पर नियमित रूप से इस्तेमाल करने जाने वाला कंप्यूटर है। सी, डेस्कटॉप लैपटॉप की तुलना में इसकी कीमत कम होती है। डी, यह एक प्रकार का पोर्टेबल कंप्यूटर है। ई, डेस्कटॉप में बिजली खपत लैपटॉप कंप्यूटर की तुलना में कम होती है। बताइए इसमें कौन सा कथन, कौन सा वाक्य डेस्कटॉप कंप्यूटर के संदर्भ में गलत है। क्वेश्चन तो ज़्यादा कुछ है नहीं, इजी है, लेकिन इसको वर्ड से इतना लेंदी बना दिया गया है कि लग रहा है कि हार्ड क्वेश्चन है। बताइए क्या इसमें सही होगा, कौन सा सही होगा। तो देखिए इसका आंसर देखिए, जनरली जो कंप्यूटर यूज होता है डेस्कटॉप कंप्यूटर, तो उसके बारे में ये तो आपको पता हो गया है एक पर्सनल कंप्यूटर है, ठीक है। जनरली पर्सनल कंप्यूटर के तौर पे डेस्कटॉप कंप्यूटर का यूज होता है, इस वाक्य में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर एक वाक्य क्या है, क्या है सेकंड आपका, यह एक ही स्थान पर नियमित रूप से इस्तेमाल के लिए किए जाने वाला कंप्यूटर, ठीक है भाई, लैपटॉप नहीं है डेस्कटॉप है तो एक ही स्थान पे हम यूज़ करेंगे, ये भी क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये भी सही है डेस्कटॉप कंप्यूटर के रिस्पेक्ट में। तीसरा क्या बोल रहा है, डेस्कटॉप कंप्यूटर डेस्कटॉप लैपटॉप की तुलना में इसकी कम कीमत होती है, ठीक है, तो ये भी सही है, लैपटॉप से ये सस्ता होता है, ये भी सही है।
अब देखिए फोर है, यह एक प्रकार का पोर्टेबल कंप्यूटर है। मान लीजिए थोड़ा समय के लिए हमको पोर्टेबल कंप्यूटर नहीं समझ आ रहा है कि भाई क्या है, तो हम इसको छोड़ते हैं। आगे देखते हैं फिर हमारा ई क्वेश्चन क्या है ऑप्शन। तो डेस्कटॉप में बिजली की खपत लैपटॉप कंप्यूटर की तुलना में कम होती है, ठीक है। तो ये भी बात सही है, जो डेस्कटॉप होता है उसमें बिजली की खपत लैपटॉप कंप्यूटर की तुलना में कम होती है, ठीक है। अब देखिए जो हमारा ये चारों जब सही हो गए तो कौन सा गलत होगा, जाहिर सी बात है आपका जो बचेगा वो गलत ही हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। ऑप्शन डी जो है यह एक प्रकार का पोर्टेबल कंप्यूटर है, यह बात पूरी तरह से डेस्कटॉप कंप्यूटर के रेस्पेक्ट में गलत है। ये पोर्टेबल कंप्यूटर नहीं होता है जो हमारा डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों ये मेरा लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है, और यही हमारा नंबर है। पीडीएफ के लिए आपको अगर चाहिए तो पीडीएफ आपको पता है क्वेश्चन के नीचे ही हमारा आंसर लिखा हुआ है, तो पढ़ने में भी आसानी होता है, ठीक है। और ज़्यादा फीस भी नहीं है, फिर फोर्टी नाइन रुपीज़ है। आठ सौ प्लस आपको कंप्यूटर दे रहे हैं क्वेश्चन का, करंट का आपको सात सौ प्लस वन लाइनर मिल जाएगा। वन लाइनर नहीं मिलेगा, क्वेश्चन ही मिलेगा एमसीक्यू टाइप का, ठीक है। और जीके का ये आपका वन लाइनर बस मिलेगा, ये आपका क्वेश्चन मिलेगा, क्वेश्चन मिलेगा और जीके सिर्फ वन लाइनर मिलेगा। इस नंबर पे आपको पे करना होगा फोर्टी नाइन रुपीज़, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर, और, और नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेगा कल, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।